एक्सर्साइज 12.2 कोशें नूमबर 4 अकोर्ड ओफा सर्किल ओफ रेडियस 10 सेंटिमेटर एक सर्किल है जिसकी रेडियस कितनी गिवन हमें 10 सेंटिमेटर सब्टेंट्स राइट एंगल एट दे सेंटर सेंटर के ऊपर उसने 90 डिगरी का अंगल बनाया यह सर्किल हो गया यह कोड है अब इसने जो है 90 डिगरी का अंगल बनाया सेंटर यह उपर तो यह एंगल 90 डिगरी का हो गया एंगल AOB is equal to of 90 डिगरी इस पॉइंट को मैं पीमान लेता हूं यह जो पोर्शन है वो है आपका minor sector ठीक है और यह जो पोर्शन है यह वाला यह है major sector इसने का find the area of the corresponding minor segment and major sector मतलब आमे पहले तो इसका area find out करना है major sector का और फिर आप से पूछा minor segment मतलब इसका area आप से पूछा है ठीक है तो हम क्या कर लेते हैं पहले यह जो आपका minor जो sector बना है उसका area निखालते है area of minor sector ठीक है उसका formula है हमारे पास theta upon 360 multiplied by pi r square theta की value होगे 90 degree divided by 360 into में pi को तो pi रहने देते हैं उन्होंने 3.14 का है बाद में put कर लेंगे value इसकी into में r square ठीक है r उसने दे रखी है 10 तो 10 का square इससे cancel होगया 9 से इसको cancel करें तो 4 पे pi की value हो 3.14 multiplied by 10 into 10 divided by 4 इसको 2 से cancel करें 5 पे यह 2 पे रहा 2 से 5 पे 5 into 5 25 multiplied by 3.14 ठीक है यह आएगा 314 multiplied by 25 7850 तो 78.50 cm2 यह तो है area of minor sector यह जो आपका minor sector था इसका area पर उसने पूछा है minor segment का area so यहाँ पर आप देखोगे area of minor segment वो कैसे आएगा वो आपने बता रखा है आपको कि यह जो minor sector था इस area में से इस triangle का area minus कर दीजिए will be equal to area of minor sector minus area of triangle AOB area of minor sector वो हमारे पास 78.50 minus area of triangle AOB यह right angle to triangle बनी जिसमें यह मान लीजिए आपका base है यह height है so इसका area आएगा half into में OA into में OB that is 78.50 minus 1 by 2 into में यह दोनो 10 10 है so 10 into 10 इसको cancel करो 50 हो जाएगा यह 5 into 10 78.50 minus 50.00 that will be 28.50 centimeter square यह जो है minor segment का area है अब आप से पूछा है area of major sector major sector है उसका area यह है major sector इधर वाला अब यह total जो एंगल हो 360 का होता है यह 90 का है तो यह कितना बच गया आप देखेंगे यह बच जाएगा 270 degree का सो यहाँ पर formula लिख लेते हम 270 degree divided by 360 degree multiplied by pi into में r square 0 से 0 cancel 9 से 3 पे 9 से 4 पे यह हो जाएगा 3 by 4 into में 3.14 into में r square मतलब 100 4 से इसको cancel करेंगे 25 पे 25 into 3 that will be 75 multiplied by 3.14 multiply गरिए इसको 3.14 multiplied by 75 यह आएगा 235.50 cm2 अएगा 2